YouTube channel PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए हम जो अपने यहाँ पर जो हमारा कल पेपर हुआ था पेपर फर्स्ट, यानी जो हमारा फर्स्ट शिफ्ट में पेपर हुआ था एसएसटी का पार्ट यहाँ पर हम देखेंगे। 60 मार्क्स का जो आपका पार्ट आता है उसके क्वेश्चन यहाँ पर मैच करेंगे जल्दी से, यानी अपने जो क्वेश्चन पढ़ेंगे और क्वेश्चन के साथ आपको डायरेक्ट आंसर आपको बताया जाएगा और आप भी अपने जो क्वेश्चन का आंसर आप मैच कर सकते हो। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31, जो 31 से 90 तक क्वेश्चन हमारे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि our solar family consist of following celestial bodies. तो हमारा सौर परिवार निम्नलिखित खगोलीय पिंडों से बना है। तो किस किस से ये बना हुआ है? सूर्य, ग्रह, उपग्रह, क्षुद्र ग्रह और उल्का पिंड से बना हुआ है। ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट आता है सेकंड क्वेश्चन है कि सात सातवीं शताब्दी के प्रारंभ से निम्नलिखित में से किस विचार पर लोगों ने सवाल उठाना शुरू कर दिया? तो किस पर सवाल उठाना शुरू किया था? सामाजिक विशेषाधिकार किसी का जन्म का परिणाम है। ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट 33 क्वेश्चन आता है कि पेरिया पूर्णम के एक तमिल कृति हमें किसके बारे में जानकारी देती है? तो जानकारी जो इन्फॉर्मेशन है वो किसके बारे में देती है? साधारण पुरुष और महिलाओं के बारे में देती है, ऑर्डिनरी मैन एंड वुमेन के बारे में। ऑप्शन फोर्थ राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 34 क्वेश्चन है कि द बुक, यहाँ पर दिया गया कि स्त्री पुरुष तुलना नामक पुस्तक की जो रचना है निम्नलिखित में से किस सुधारक द्वारा की गई थी? तो किसके, कौन से सुधारक के द्वारा दी गई है? तो वो है ताराबाई शिंदे के द्वारा। ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 35, क्वेश्चन नंबर 35 है कि पहाड़ी क्षेत्रों में अरब अब जो रेल मार्ग है उसका विस्तृत निर्माण हो रहा है, अति उपयुक्त कारण का चयन यहाँ पर कीजिए। तो कौन सा इसमें राइट आंसर होगा? इसे संभव करने के लिए उन्नत प्रौद्योगिकी का विकास हुआ है। ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट 36 क्वेश्चन है, यहाँ पर असेसमेंट आपको यानी असर्शन और रीजन आपको दिया गया है। तो असर्शन है कि Dada Bhai Naoroji one of the great leader of Indian National Congress never become the never become the president of INC. बिल्कुल सही आपका है। सेकंड है reason, he was a businessman and publicist settled in London and for some time a member of the parliament. तो यहाँ पर कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही होगी? यानी इसमें ए जो है असर्शन जो है वो फॉल्स हो जाएगा और रीजन आपका सही है। तो A is false but R is true. Option first right है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 37। नेक्स्ट क्वेश्चन है 37 क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37 में पूछा गया है कि which of the following two gases make up the bulk of the atmosphere. निम्नलिखित में से वायुमंडल का अधिकांश कौन सी दो गैसें होती है? तो ये तो इम्पो ये आपका बहुत ही इजी क्वेश्चन है। तो कौन सी दो गैसें होती है? वो गैसें आपकी नाइट्रोजन और ऑक्सीजन होती है। ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 38 कि हमारी पृथ्वी का वास्तविक निरूपक प्रतिरूप कैसा है? तो कैसा है, यानी जो निरूपक प्रतिरूप है, जो हमारी जो मॉडल ऑफ our अर्थ कैसा है? ग्लोब, यानी ऑप्शन फर्स्ट ग्लोब जो होगा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 39 है, the Child Marriage Restraint Act was passed in 1929. According to this act, what was the respective minimum age approved for marriage and marriage for man and woman? यानी उन्नीस सौ उनतीस में पूछा गया है कि जो बाल विवाह निषेध अधिनियम पारित किया गया, इस अधिनियम के अनुसार पुरुष तथा महिला के लिए शादी की जो न्यूनतम आयु है वो कितनी रखी गई थी? तो कितनी रखी गई है यहाँ पर, यानी जो न्यूनतम एज थी वो चौदह से अट्ठारह आपकी थी। क्या थी? चौदह से अट्ठारह। और इसमें कोई सा भी ऑप्शन आपका चौदह से अट्ठारह यहाँ पर नहीं दिया गया है। चौदह से अट्ठारह कोई सा भी ऑप्शन आपको नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर आपका ये क्वेश्चन जो है आयोग ही इसका बताएगा, यानी कौन सा आपका, तो इसमें कोई ऑप्शन आपको नहीं दिया गया, चौदह से अट्ठारह यहाँ पर था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टी है कि गेहूं एवं जौ जैसे फसल उगाने के सर्वप्रथम साक्ष्य निम्नलिखित में से किस स्थान में मिलते हैं? सही विकल्प का आपको चुनाव करना है। तो ये हो जाएगा सुलेमान और किरथर हिल्स, ऑप्शन फोर्थ राइट है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 41 कि पवन सड़क पर गिरी सूखी पत्तियों को उड़ाती है। पवन किससे कैसे बहते हैं? जो पवनें होती है वो कैसे बहती है? उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर वायु की गति में। ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 42 क्वेश्चन है कि यहाँ पर आपको अभिकथन दिया गया है कि 1960 में द्विभाषी बम्बई प्रांत को मराठी और गुजराती भाषा लोगों के लिए दो अलग-अलग राज्यों में बांटा गया। कारण है कि उन्नीस सौ छियासठ में पंजाब का भी विभाजन दो राज्यों में हुआ, पंजाब पंजाबी भाषियों के लिए और हरियाणा हरियाणी या हिंदी वा-, वालों के लिए। तो यहाँ पर पूछा गया कि कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही होगी, तो यहाँ पर दोनों की दोनों सही है और जो रीजन है वो असर्शन की सही तरह व्याख्या भी कर रहा है और नहीं करता, तो इसका ऑप्शन थर्ड यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 43, the disease that spread from one person to another through water, food, air etcetera are called as. वे बीमारियां जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को जल, भोजन, वायु इत्यादि से फैलती है उसे, उसे क्या बोला जाता है? उसे बोला जाता है उपार्जित बीमारियां कहते हैं, यानी एक्वायर्ड डिजीज उसको बोला जाता है। ऑप्शन फोर्थ राइट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 44। यहाँ पर फिर से आपको असेसमेंट दी गई है कि कथन ए और बी आपको दो यहाँ पर स्टेटमेंट है। पहली स्टेटमेंट है कि 1770 में बंगाल में एक भयानक अकाल ने लगभग एक करोड़ लोगों को मार डाला। तो इस अकाल में बंगाल की एक तिहाई जो आबादी थी वो खत्म हो गई। तो इसमें ए और बी दोनों स्टेटमेंट आपकी सही है, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 45 कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन वर्तमान समय के संसाधन उपलब्धता के संदर्भ के साथ सतत पोष्य विकास में सहायता करता है। तो कौन सा यहाँ पर सहायता आपकी करता है? फर्स्ट ऑप्शन है, पहला है कि संसाधनों की खपत को घटाना, जो खपत है उसको घटाना सही है। बी संसाधनों के उपयोग में वृद्धि रॉन्ग। थर्ड है संसाधनों को पुनःचक्रण, ये भी सही है। फोर्थ वस्तुओं का पुनः उपयोग, ये भी सही। तो इसमें ए सी और डी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46। यहाँ पर है कि भारतीय उपमहाद्वीप में गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन की व्याख्या करने वाले कथन का आपको चयन करना है। तो पहला है कि इस प्रदेश में शंकुधारी वन उगते हैं, रॉन्ग। सेकंड है वह बेसिन उपोष्ण में स्थित है, राइट है। सी इस क्षेत्र की जलवायु मुख्यतः मानसूनी है, ये भी सही है। और चौथा है कि बेसिन क्षेत्र में विभिन्न प्रकार की स्थला करते हैं, ये भी सही है। तो B C D statement correct होगी, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 47 कि पृथ्वी पर उष्णकटिबंधीय क्षेत्र सबसे अधिक ऊष्मा प्राप्त करते हैं क्योंकि, तो ऊष्मा प्राप्त क्यों करते हैं, यानी दोपहर का जो सूर्य होता है वो ठीक सिर के ऊपर होता है। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 48 क्वेश्चन है, कथन ए और बी आपको दी गई है। इसमें पहला है ए स्टेटमेंट, वेद समाज की स्थापना 1864 में मद्रास में हुई और वेद समाज बी स्टेटमेंट में कि आर्य समाज में से प्रेरित था। तो इसमें कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही होगी, यानी ए स्टेटमेंट सही है लेकिन बी गलत है, ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 49 है कि कथन ए और बी को आपको ध्यान से पढ़ना है। तो ए स्टेटमेंट बोल रही है कि जेम्स मिल ने 1817 में a history of British India तीन भागों में प्रकाशित किया। बी स्टेटमेंट है इसमें उन्होंने भारतीय इतिहासों को तीन कालों, प्राचीन, मध्य और आधुनिक में बांटा है। तो यहाँ पर कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही दी गई है, तो इसमें ए सही है, बी गलत आपकी है, ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 50, इसमें दिया गया है क्वेश्चन नंबर 50 में अभिकथन आपका है कारण। इसमें अभिकथन है कि जनजातियों की सांस्कृतिक परंपराएं जिसमें उनकी भाषा तथा संगीत शामिल है बहुत समृद्ध तथा विशिष्ट होती है। कारण है कि जमीन, जंगल, घास के मैदान तथा पानी पूरे कुनबे की समाप्ति संपत्ति मानी जाते हैं जिनका उपयोग सभी एक साथ मिलजुल कर करते हैं। तो इसमें दोनों की दोनों स्टेटमेंट आपकी सही है, अभिकथन भी कारण भी, और ये जो कारण है अभिकथन की सही तरह व्याख्या भी कर रहा है। तो ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 51 कि डैश के कारण लद्दाख को छोटा तिब्बत भी कहते हैं। तो किसके कारण बोला जाता है? पहला भौगोलिक सामीप्य सही, भी दूसरा धार्मिक समानता ये भी सही होगा, तीसरा समान भोजन ये भी करेक्ट है, चौथा भाषाई समानता ये भी सही है। तो ए बी सी डी चारों की चारों सही है, ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 52 है कि इसमें पूछा गया है कि Hindustan socialist Republican association HSRA के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। सही विकल्प आपको यहाँ पर चुनना है। तो सही विकल्प क्या होगा कि 1928 में पंजाब के अमृतसर में इसकी स्थापना हुई, ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 53 कि क्या चीज किसी वस्तु अथवा पदार्थ को संसाधन बनाती है। तो कौन सी चीज है? वो है उपयोगिता अथवा प्रयोज्यता, ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 54, अभिकथन दिया गया आपको कि शाहजहां के शासन काल के दौरान मुगल वास्तुकला के विभिन्न तत्व एक भव्य सुसंगत संश्लेषण में लाए गए। कारण है कि उनके शासन में अनवरत निर्माण कार्य चलते रहे, विशेष रूप से आगरा और दिल्ली में। निम्नलिखित में से सही विकल्प आपको चुनना है कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा, कौन सा ऑप्शन सही होगा कि दोनों के दोनों आपके सही हैं और ये सही व्याख्या भी कर रहा है, ऑप्शन सेकंड राइट है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 55 कि अभिकथन और कारण है। अभिकथन है कि राजस्व वसूली व्यवस्था महलवारी बंदोबस्त की शुरुआत होल्ट मैकेंजी ने की थी। कारण है कि राजस्व वसूली तथा कंपनी तक इसे पहुंचाने की जिम्मेदारी गांव के प्रधान को दी गई है, ना कि जमींदार को। तो इसमें से कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही होगी? दोनों स्टेटमेंट सही है और ये सही व्याख्या भी कर रहा है, ऑप्शन सेकंड राइट है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 56 कि इसमें पूछा गया है कि प्रेयरी को विश्व का धान्यागार भी कहते हैं। इस प्रदेश में अत्यधिक गेहूं के उत्पादन में सहायक परिस्थितियों का कीजिए। तो यहाँ पर फर्स्ट इसमें आता है कि यहाँ लोग प्रौद्योगिकी का उपयोग नहीं करते हैं, रॉन्ग। सेकंड है यहाँ लोग बहुत परिश्रमी होते हैं, ये भी रॉन्ग है। थर्ड है कि कृषि की वैज्ञानिक विधियां का यहाँ प्रयोग किया जाता है, बिल्कुल सही। चौथा इस प्रदेश में वर्षा की कमी है, ये भी सही। तो सी ओ डी स्टेटमेंट आपकी सही हो जाएगी, ऑप्शन फर्स्ट राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 57 कि एक ग्लोब पर, एक जो ग्लोब होता है उस पर खींची गई रेखाओं को अक्षांश और देशांतर के रूप में जाना जाता है। ये रेखाएं किस उद्देश्य को पूरा करती है? तो कौन से उद्देश्य को ये रेखाएं पूरी करती है? इसमें ये पृथ्वी पर हल रेखाएं तथा पृथ्वी की भौतिक विशेषताओं को इंगित करते हैं, बिल्कुल सही। तीसरा है पृथ्वी पर स्थानों को ढूंढने के लिए। तो दोनों स्टेटमेंट आपकी पहली और तीसरा दोनों इसमें ऑप्शन आपके करेक्ट है। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 58 कि पृथ्वी के चारों ओर फैली वायु की पतली परत को वायुमंडल कहते हैं। इस चीज वायु को, क्या चीज वायु को पृथ्वी के चारों ओर बनाए रखती है? तो कौन सी चीज बनाए रखती है? पृथ्वी का जो ग्रेविटेशनल फोर्स, जब हम ऊंचे यानी जो सामान है ऊपर की तरफ हम फेंकते हैं तो वो पृथ्वी की तरफ किस तरह आता है, यानी ग्रेविटेशनल जो फोर्स होता है उसके कारण वो ये आपका आता है। तो पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल आपका ऑप्शन सेकंड राइट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी नाइन, अभिकथन आपको दिया गया है कि रूढ़िबद्ध धारणाएं लोगों को ऐसे काम करने से रोकते हैं जिनमें वे अच्छे हैं। तर्क है कि रूढ़िबद्ध धारणाएं हमें व्यक्ति में अनोखे गुणों और कौशल को देखने से रोकते हैं तथा उन्हें एक ही प्रकार के खांचे में जड़ती है। तो इसमें कौन सा आपका सही होगा क्वेश्चन? इसमें दोनों स्टेटमेंट सही है और आर ए की सही तरह व्याख्या भी कर रही है, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी आपका कि भारत और बांग्लादेश, क्वेश्चन नंबर जो सिक्सटी है इसमें पूछा गया है कि भारत और बांग्लादेश पटसन जूट के अग्रणी उत्पादक है, पटसन की वृद्धि को बल प्रदान करने वाले कथनों का आपको चयन करना है। तो इसमें सबसे पहले आता है कि यह जलोढ़ मृदा में अच्छे ढंग से विकसित होता है, सही है। बी है इसे उच्च तापमान की आवश्यकता होती है, ये भी सही है। सी इसे निम्न तापमान और निम्न वर्षा की आवश्यकता, ये भी सही है। चौथा इसे भारी वर्षा और आर्द्रता की आवश्यकता होती है, ये आपका, ये भी आपका इसमें जो सही आपका है, इसमें ए बी सी आपका गलत है, डी भी आपका सही है, यानी ए बी और डी स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 61 है कि आप आता जो आत्मन होता है उसके अवधारणा पढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? सर्वेक्षण, सर्वे करना, ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट 62 क्वेश्चन है, अभिकथन है कि विद्या विशेष जो सामाजिक विज्ञान को बनाते हुए इतिहास, भूगोल, राजनीतिक विज्ञान तथा अर्थशास्त्र कारण है, इन विद्या विशेषों में अंतर संबंध है। तो इसमें दोनों स्टेटमेंट आपकी सही है और कारण अभिकथन की सही तरह व्याख्या भी कर रहा है, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट 63 क्वेश्चन आता है, लोकतंत्र जो है वो एक निश्चित समय अंतराल के पश्चात ही चुनाव क्यों होते हैं? तो चुनाव क्यों होते हैं? ए है कि सरकार का उत्तरदायित्व सुनिश्चित करने के लिए, बिल्कुल सही। बी दलों की समान राजनीतिक भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए, ये भी सही है। सी राजनीतिक वाद विवाद तथा जन संवाद को प्रोत्साहित करने के लिए, ये भी सही होगा। डी यह एक प्रथागत प्रक्रिया है, रॉन्ग। तो इसमें ए बी और सी तीनों स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन 64 कि निम्न में से कौन सा स्रोतों के बारे में सही है? तो स्रोतों के बारे में कौन सा सही है आपको बताना है। पहला है कि वे अधिक ठोस प्रकृति के होते हैं, बिल्कुल सही। दूसरा वे सभी ऐतिहासिक प्रकृति के होते हैं, रॉन्ग। थर्ड है कि वे ये वस्तुनिष्ठ होते हैं, ये भी सही है। और चौथा इसमें प्रत्यक्षदर्शियों के ब्यूरो और व्यक्तिगत पत्र भी शामिल है, ये भी सही है। तो ए सी और डी आपकी सही होगी, ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी फाइव क्वेश्चन नंबर 65 में है, अभिकथन आपको दिया गया है कि खुली पुस्तक परीक्षा रटकर सीखने से हटकर किताबों के साथ संबंध स्थापित करने पर केंद्रित होती है। कारण है कि खुली पुस्तक परीक्षार्थी विद्यार्थियों का भर भार कम करता है, क्योंकि इससे उन्हें परीक्षा की तैयारी पहले से नहीं करनी पड़ती है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन आपका सही है? यानी अभिकथन और कारण दोनों सही है और सही तरह व्याख्या भी कर रहा है, ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 66 कि रिक्त स्थान को आपको भरना है कि एक दृढ़ डैश का विकास करने के लिए सतर्क और सजग जनता आवश्यक है। तो कैसी जनता आवश्यक है? इसमें आ जाएगा लोकतंत्र, ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 67, क्वेश्चन नंबर 67 आया कि राज्य प्रशासन की कार्यप्रणाली से संबंधित निम्नलिखित आकलन प्रश्न ए और बी पर आपको विचार करना है। ए है कि प्रेस वार्ता का क्या उद्देश्य होता है, यह विधानसभा में होने वाली बहस से किस तरह अलग है। बी है कि उन्हें निर्वाचित प्रतिनिधियों के लिए किस शब्द का प्रयोग होता है जो सत्ता दल के सदस्य नहीं होते तथा सरकार के फैसले पर सवाल उठाते हैं। तो यहाँ पर दोनों के दोनों, यहाँ पर ए क्या है, संकल्पनात्मक ज्ञान की जांच करता है, जबकि बी तथ्यात्मक ज्ञान की। ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 68 कि सामाजिक विज्ञान के मूल्यांकन के दौरान निम्नलिखित प्रश्न इसका उद्देश्य समझने में मदद करेगा। तो किसका उद्देश्य समझने में मदद करता है? ए पाठ्यक्रम में किन कौशलों पर बल दिया गया, बिल्कुल सही है। सेकंड, क्या यह किसी एक मानक पाठ्य पुस्तक से लिया गया है या कई पाठ्य पुस्तकों से? रोंग। सी है पाठ्यक्रम की रूपरेखा कितनी विस्तृत है? रोंग। डी है अधिगमकर्ता से सामाजिक विज्ञान के प्रत्येक कौशल में किस स्तर की सक्षमता अपेक्षित है? राइट। तो इसमें ए और डी आपकी सही हो जाएगी, ऑप्शन थर्ड राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 69 कि निम्नलिखित में से किस विषय के शिक्षण के लिए ट्री चार्ट अति उपयुक्त होगा। तो ट्री चार्ट अति उपयुक्त कैसे हैं कि एक विशेष काल में ऐतिहासिक घटनाओं जैसे युद्धों, क्रांति अथवा सामाजिक आंदोलनों के पदानुक्रम का दिखाने के लिए, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 70, क्वेश्चन नंबर 70 आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा सतत और व्यापक मूल्यांकन की विशेषता नहीं है। तो यह विद्यार्थी के अंक आधारित कार्य मूल्यांकन पर केंद्रित है, ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 71, आगे आता है 71 क्वेश्चन है कि दो मौलिक अधिकार जिनकी मांग पर हाशियाकृत समूह बल दे सकते हैं ताकि उनके साथ भी गरिमा मान्य और समानता का व्यवहार किया जाए वे है। तो वे कौन से है ये आपको बताना है। तो कौन सी है? पहला कि समानता का अधिकार बिल्कुल सही है, दूसरा सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार रोंग, तीसरा शोषण के विरुद्ध अधिकार रोंग, चौथा स्वतंत्रता का अधिकार ये भी सही है। तो ए और डी इसमें आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन फर्स्ट राइट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 72 क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन रणनीति एक सामाजिक विज्ञान की कक्षा को समावेशी बना सकती है। तो समावेशी कैसे बनाएगा कि विभिन्न समुदायों और क्षेत्रों के लोगों की कहानियां और तस्वीरों का प्रदर्शन करना। ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट 73 क्वेश्चन आता है कि निम्न में से सामाजिक विज्ञान पढ़ाने के कौशल आधारित उद्देश्य की पहचान करें। तो उद्देश्य की पहचान होगी कि विभिन्न समाजों में रहने वाले लोगों की संस्कृति को समझना। ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो गया। नेक्स्ट 74 क्वेश्चन आता है अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो 74 है कि कथन आपको दिया गया है। कथन है कि भारतीय संविधान धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों का सुरक्षा का प्रावधान मौलिक अधिकारों से करता है। यह अनुमान लगाता है कि, तो क्या अनुमान लगाता है? ए, यह बहुसंख्यकों द्वारा संभावित सांस्कृतिक प्रभुत्व के समकक्ष अल्पसंख्यकों की सुरक्षा करता है, बिल्कुल सही है। बी, यह बहुसंख्यकों द्वारा किसी तरह के भेदभाव से अल्पसंख्यकों की सुरक्षा करता है, यह भी सही है। सी, यह अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा करता है, बिल्कुल सही है। डी, यह अल्पसंख्यकों को आर्थिक अवसरों की गारंटी प्रदान करता है, रोंग। तो यहाँ पर ए बी सी तीनों स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 75 क्वेश्चन है कि भारतीय न्यायपालिका बिना किसी भय अथवा बाहरी दबाव के कानून का शासन की रक्षा करते हैं तथा सरकार के कार्यों पर प्रभावी नियंत्रण बनाए रखते हैं, जिसकी वजह है। तो क्या वजह यहाँ पर आती है? वजह है कि भारत में न्यायपालिका की स्वतंत्रता। ऑप्शन थर्ड राइट होगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 76 कि यहाँ पर आपको उन तात्कालिक उपायों की पहचान कीजिए जो महिलाओं की सुरक्षा तथा उन्हें नौकरी करने, पारिवारिक आय में योगदान करने एवं आत्मनिर्भर बनाने में सुनिश्चित करती है। तो कौन कौन से यहाँ पर आती है? पहला है कि बालवाड़ियों का प्रावधान, बिल्कुल सही। सी, बी कि संसद में महिलाओं के लिए सीटों का आरक्षण, रोंग। सी है व्यवसायिक सुरक्षा का प्रावधान, ये भी सही है। और चौथा रात की पाली यानी शिफ्ट के लिए लाने ले जाने की सुविधा, ये भी आपका सही है। तो ए सी डी स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 77। अभिकथन आपको दिया गया कि भारत के गांव से किसानों के कई आत्महत्या के मामले रिपोर्ट किए गए हैं। तर्क है मानसून का अभाव और कर्ज ऋण चुका पाने की अक्षमता किसानों में दुखों का कारण बनती है। तो दुखों का जो कारण यहाँ पर बनती है, तो इसमें ए और यानी अभिकथन भी सही है, कारण भी सही है, और ये आपका ए और आर दोनों सही हो गए और आर एक ही सही तरह व्याख्या भी करता है। ऑप्शन सेकंड राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 78। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? 78 क्वेश्चन है। अभिकथन है कि प्रारंभिक स्तर पर सामाजिक विज्ञान का शिक्षण महत्वपूर्ण है।
तर्क है कि यह बच्चे को सामाजिक मामलों के प्रति संवेदनशील बनाता है तथा उसमें भिन्नता एवं विविधता के लिए सम्मान विकसित करता है। तो यहाँ पर सही विकल्प कौन सा होगा क्वेश्चन, तो यहाँ पर सही विकल्प आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 79 ये आपका क्वेश्चन नंबर 78 है। तो यहाँ पर दोनों सही है और इसकी सही तरह व्याख्या भी कर रहा है, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 79। क्वेश्चन नंबर 79 है, इसमें पूछा गया है कि सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम के भार को कम करने के लिए निम्नलिखित में से क्या सबसे उपयुक्त है। तो पहला आता है इसमें कि तथ्यों के स्मरण पर न्यूनतम बल देना तथा समझने पर केंद्रित करना, बिल्कुल सही। बी संकल्पनाओं के स्पष्टीकरण को केंद्रित करना, ये भी सही है। सी है कि परीक्षा निर्देशों के आधार पर और शिक्षक के विषय वस्तु से अनभिज्ञता के कारण पाठ्य पुस्तक के कुछ विषयों को छोड़ देना गलत। तो इसमें ए और बी सही होगा, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 है कि औद्योगिक क्षेत्रों में स्थित कई कारखाने तथा फैक्ट्रियों में अस्थायी श्रमिकों को रखा जाता है क्योंकि, तो पहले है कि वे अपनी उन्हें अपनी सुविधा अनुसार रख और निकाल सकते हैं, बिल्कुल सही है। दूसरा, वे स्थायी कर्मियों को मिलने वाले वेतन तथा अन्य सरकार नौकरी संबंधी हित लाभों पर बचत करते हैं, ये भी सही है। सी है कि अस्थायी कर्मी बिना समय परिभत्तों को मांग किए लंबे समय तक काम करते हैं, ये भी आपका सही है। डी है कि स्थायी कर्मियों की तुलना में अस्थायी कर्मी अधिक परिश्रमी होता है, गलत। तो इसमें ए, बी और सी तीनों आपका सही है, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 81 है कि ऐसा संभव है कि आपकी कक्षा में होशियारी समुदाय के छात्र भी हो, इसलिए जब आप होशियाकरण पर कक्षा में बात कर रहे हो तो विषय प्रस्तुत करते हुए आपको निम्नलिखित में से किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। पहला है कि खास समुदाय का नाम लेने पर उन समुदाय से आए लोग असहज महसूस कर सकते हैं, रो, यह आपका हो गया सही आपका है, बिल्कुल सही है। दूसरा है इस तरह के मुद्दों को संवेदनशीलता से संभालना चाहिए, रोंग। सी है कुछ छात्र अपने साथ हुए भेदभाव को साझा करने में शर्मिंदा महसूस कर सकते हैं, बिल्कुल सही। डी है कि विद्यार्थियों से जबरन अपने अनुभव साझा कराना चाहिए, रोंग। तो यहाँ पर ए और सी आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड राइट है। 81 का ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 82 कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन नैदानिक मूल्यांकन का असंगत चित्रण है। तो वो है कि यह प्राय उपचारिक कक्षाओं के बाद किया जाता है, ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83 कि एच सी एफ दो हज़ार, एन सी एफ जो 2005 है उसके अनुसार स्कूली शिक्षा के किस स्तर पर सामाजिक विज्ञान के विषयों को स्वतंत्र रूप से पाठ्यक्रमों में विद्यार्थियों से परिचय कराया जाता है। तो किसे परिचय यहाँ पर कराया जाता है? उच्च प्राथमिक स्तर, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 84 है कि भारतीय धर्मनिरपेक्षता में राज्य धर्म के संदर्भ में एक सैद्धांतिक दूरी बनाए रखता है, इसका अर्थ है। तो इसका अर्थ क्या होगा? संविधान में दिए गए आदर्शों के आधार पर राज्य धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप कर सकता है, रॉन्ग। दूसरा है इसमें आपका राज्य और धर्म एक दूसरे के मामले में हस्तक्षेप कर सकते हैं, ये भी गलत होगा। तीसरा है कि राज्य और धर्म एक दूसरे की सीमाओं का उल्लंघन नहीं कर सकते, बिल्कुल सही है। और डी है कि आवश्यकता पड़ने पर राज्य धार्मिक मामलों को नियंत्रित कर सकते हैं, ये भी सही। तो सी और डी स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है अगला क्वेश्चन आपका 85 कि सामाजिक विज्ञान की पद्धति के रूप में क्षेत्र कार्य फील्ड वर्क के क्या लाभ है? तो क्या लाभ होते हैं कि छात्रों को प्रत्यक्ष ज्ञान प्रदान करता है, ऑप्शन सेकंड करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 86, क्वेश्चन नंबर 86 में पूछा गया है कि आदिवासी समाज की विशिष्टता का श्रेय जाता है, तो किसको जाता है? पहला ऑप्शन है जाति व्यवस्था के प्रचलन को, रोंग। दूसरा है यहाँ पर कि दूसरे प्रचलित धर्मों से भिन्न अनेक प्रकार के जनजातीय धर्मों के पालन को, बिल्कुल सही। सी विशिष्ट भाषा के प्रयोग को, ये भी सही है। और चौथा ऊंचे नीचे की कम उपस्थिति को, ये भी आपका सही है। तो बी सी डी आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 87, क्वेश्चन नंबर 87 है कि निम्नलिखित में से कौन सा परियोजना कार्य की विशिष्टता है? तो विशिष्टता या फिर विशिष्टताएं है, तो कौन सी होगी? पहला है यहाँ पर फर्स्ट आता है कि यह विद्यार्थियों को पाठ्य पुस्तक से आगे जाने का मौका देती है, बिल्कुल सही है। दूसरा, परियोजना कार्य घर पर ही करना चाहिए ताकि कक्षा में शिक्षण के लिए अधिक समय मिल सके, रोंग। सी है कि सामूहिक परियोजना कार्य विद्यार्थियों में सहयोगात्मक कौशल के विकास में मदद करता है, बिल्कुल सही। तो ए और सी आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन फोर्थ राइट है। क्वेश्चन 87 का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 88। क्वेश्चन नंबर 88 है कि निम्नलिखित में से कौन सी कक्षा गतिविधि विद्यार्थियों में समाज में मीडिया की भूमिका को आलोचनात्मक दृष्टि से देखने में मदद करेगी? तो कौन मदद करती है? ए है कि क्या सरकार किसी खबर को टीवी पर चलाने से रोक सकती है, वह ऐसा क्यों करेगी? विषय पर छात्रों द्वारा कक्षा में परिचर्चा करवाना, बिल्कुल सही है। बी है कि किसी एक मुद्दे पर छात्रों को अलग अलग अखबारों के कतरनों को इकट्ठा कराना और उनके विवरण की तुलना करने को कहना, ये भी सही है। सी है कि छात्रों में व्हाट्सएप और अन्य सोशल मीडिया पर आए अखबारों को आई खबरों को एकत्र करवाना तथा उसका शैक्षणिक संसाधन के रूप में इस्तेमाल करना गलत। तो ए और बी दोनों स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सेकंड यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 89 है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन परिप्रेक्ष्य उपागम के संबंध में सही है? तो कौन सा सही है? ए, यह समस्याओं को सुलझाने की क्षमताओं को प्रोत्साहित करता है, बिल्कुल सही है। बी, यह साक्ष्य व्यक्तित्व मूल्यांकन करने के तरीकों का पता लगाने में मदद करता है, ये भी सही है। सी है शिक्षिका अधिगम की गति को तय करते हैं, रॉन्ग। डी है यह एक जल्दी से सीखने का तरीका है, रॉन्ग। तो यहाँ पर ए और बी दोनों सही हो जाएगा, ऑप्शन ए फर्स्ट जो है करेक्ट आंसर है। लास्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर 90 कि निम्नलिखित प्रश्न टिप्पणी अपनी आपने अपनी एक कक्षा के विद्यार्थियों से प्राप्त किया, इनमें से कौन सा प्रश्न विद्यार्थियों के गरीबी व असमानता के मुद्दे पर आलोचनात्मक दृष्टि को प्रतिबंधित करता है? तो ऐसा क्यों है कि विलासकारी और भिखारी दोनों को हम ट्रैफिक सिग्नल पर देख पाते हैं? तो वहाँ पर आप भिखारी और जो आपका अमीर होता है दोनों को आप ट्रैफिक सिग्नल पर देख सकते हैं। ऑप्शन सेकंड यहाँ पर करेक्ट आपका हो जाएगा। चलिए अपने क्वेश्चन आप मैच कर सकते हो और कमेंट सेक्शन में बता सकते हो आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट पाए हैं। जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब करके रखें और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करिए। Thank you.